स्वागत आपका Note 10 Lite vs OnePlus 7 Pro के camera comparison में और straight to the point है मैं जादा टाइम नहीं वेस्ट करूँगा तो शुरू करते हैं डेल लाइट शॉट से और यहां पहली शॉट में आप देखेंगे डेफिनिटली वन प्लेस थोड़ा पीछ रहागा है डायनमिक रेंज के मामले में जबकि Samsung ने काफी अच्छा काम किया है अल्टर वाइट में भी आपको सेम कहानी देखने को मिल रही है जहां डायनमिक रेंज वन प्लेस की थोड़ी सी लो पड़गी है Samsung में मुकाबले और जूम में अल्मूस्स सिमिलर है बट जो वन प्लेस सब जादा जूम कर सकता है Samsung के comparison में इस शॉट में आप देखेंगे तो यहां मुझे थोड़ा वन प्लेस के शॉट पसंद है क्यूंकि वो कलर को सेचुरेट नहीं कर रहा है नेच्रल रख रहा है जबकि Samsung एज यूशुल सेचुरेट कर रहा है बट जब हम देखेंग अल्टर वाइट शॉट तो यहां पर मैं यहां पर हो गई है एक वाइड एंगल चॉटा और यहां पर अगें वन प्लस की डैनमिक रेंज उतनी अच्छी नहीं है जबकि Samsung ने वही सेम चीज किया बट जब यह केस आता है तब यहां पर देखने को मिलता है कि वन प्लस ने ओवरॉल जाद अच्छा काम किया हाला कि यहां पर मुझे वन प्लस की ओरल इमेज जो ब्राइट निल्स और कलर्स के माँ में जाद अच्छी लगी और यह तो डिफिकल्ट चॉट ता और अगें Samsung ने बहुत अच्छा काम किया अगर आप प्लांट में देखेंगे तो उनकी जो ओवरॉल यहां पर एक कह सकते हैं कि शैडोस में डीटेल्स ही उगाईब होगी वन प्लस में जबकि और यह वाइट एंगल शॉट है जबकि Samsung में ऐसा नहीं हुआ है सेम केस नॉर्मल शॉट में देखने को मिला है शैडोस में डीटेल्स नहीं है यह में चीज़ इंप्रूफ कर सकता था इवी स्लाइड जो एक जो quality है जो dynamic range है Samsung की अच्छी है और यह 48MP का शॉट है OnePlus 7 Pro में और यहाँ पर आपको देखने को मिला कि OnePlus ने टोटली dynamic range बना के नहीं रखकी सब कुछ उड़ा दिया है और क्यूंकि Samsung में यह ही नहीं कोई 12MP इस था हाई सेंसर तो वहाँ पर आपको अच्छा फोटो देखने क नहीं थी और यह 10x जूम था डिरेक्टली कैमरे से में 10x जूम किया और जैसे कि आप देख सकते हैं OnePlus का थोट से क्वालिटी बैटर है compared to Note 10 Lite क्यूंकि आपको देखने को मिल रहा है अब हम चलता है human subjects की तरफ और यहां पर आप देख सकी skin tone OnePlus पे जादा बैटर है और overall picture भी अगर आप पीछे background देखेंगे OnePlus की जादा बैटर है same चीज़ यहां wide angle में आपको देखने को मिलेगी हाला कि Samsung बहुत जादा capture करता है extra ही capture कर लेता है जैसे कि आप देख सकते हैं but कहीं न कहीं मुझे OnePlus की overall जो skin tone और जो overall picture जादा पसंद आई इस case में same case अगर हम 2x जो 3x zoom कर और अगर हम portrait mode की बात करें दोनों के portrait mode zoom करते हैं और नहीं भी करते हैं पहले zoom करने वाला आपको दिखा दूँ तो यहां skin tone again मुझे OnePlus की पसंद आई OnePlus थोड़ा जादा जूम करता है Samsung से और अगर हम दूसरा option यूज के जहां zoom out कर रहे हैं again आप देखेंगे Samsung ने थोड़ा साथ यहां पर subject को उतना अच्छी नहीं से ब्राइटन नहीं किया है जबकि OnePlus ने किया है बट Samsung आपको blur भी adjust करने का option देता है तो यह अगर आप देखे यहां पर no 10 light but skin tone के मामने में OnePlus 7 pro को मैं prefer रहे हो और जादा natural है और यहां पर selfie के अगर बात करें तो selfie में definitely skin tone और overall जो quality है OnePlus की पसंद आ रही है बट हो सकते हैं कि आप लोगो को note 10 light है क्योंकि जादा कुछ difference नहीं है दोनों में अगें यहां potent mode है और यहां salute है OnePlus को कि उन्होंने इतना अच्छे प्रोसेसिंग की कि जैसे अब note में देख सेथे हैं पूरा background ब्लो आउट होगे बट OnePlus में नहीं हुआ है इवन group selfie भी ऐसे है यहां पर मैं बहुत जादा confused नहीं है देख लो आपको भी almost similar ही दिख रही होंगी यहां पर images तो यह मैं आप तक चोड़ता हूं आप पर चोड़ता हूं आप मुझे बताओ इस case में आपको क्या पसंद आई कौन सी वाली सेल्फी पसंद आई कौन गूर्प सेल्फी ऑल्मस्ट और क्या जो भी पसंद आपको नीचे comment में जाके कर दो एक वारी की note 10 light पसंद आया यह oneplus 7 pro पसंद आया सेल्फी वीडियो आप जो देख रहे है अभी चल रहा है 1080p और 60 fps पे अभी मैं चल रही हूं तो आपको stabilization का भी पता चल जाएगा और जो mic से आवाज आ रही है वो इसी के internal mic से आवाज आ रही है और इसमें और एक mode है जो है 4K का mode वो भी आपको next वीडियो में दिख अब यह है 4K 30 fps तो अभी क्या है ना अभी जी थोड़ा शर्मा रहा है वीडियो बनाने के लिए मैं तो नहीं शर्माती आपको सबको पता है सबसे ज्यादा वीडियो तो मैंने बनाए है और as usual माइक से आवाज आ रही है इसके internal mic है और जो वीडियो है वो मैं चल के बना र और इंटर्नल माइक से आवाज आ रही है अगर मैं 30 fps तो यह नहीं होगा चेंज बेसिकली अभी मैं नॉर्मल मोड में जा सकता हूं इवन जूम भी कर सकता हूं और यह नॉर्मल मोड और यह अल्टरा वाइड मोड तो ऐसे चलता रहेगा और यह आपको थोड़ा डैनेमिक स्क्रेंज और स्टैबिलिटी का बच लेगा अगें वाज वाज वह इंटर्नल माइक से आ रही है 30 fps पे अल्टरा वाइड 4K में रिकॉर्ड हो रही है तो मुझे लगा नहीं था ऐसा होगा यह स्टैबलाजेशन आपको पता चल रहा है में एक वरी फिर बीस की डिटेल्स और एश्वार है थोड़े सदमे में खड़ी है और यह रहा नॉर्मल कैमरा और यह रहा जूम और यह वापस इसमें और यह वापस अल्टरावाइड में तो ऐसा आपको पूरा इंटरफेस मिलेगा यहां पर बाकी हम देख लेते हैं आगे वीडियो में क्या हो देखने को आपको थोड़ा आइटिया मिल जाएगा अब चलेंगा अगर हम यहां पर स्लो मोशन में तो आप यह देखते हैं जो कि काफी अच्छी तरह इंप्लिमेंट किया हुआ है अगर आप देखते हैं बैग्राउंड भी खराब नहीं हुआ है जो कि हो जाता काफी केसिस में और स आपको स्लो मोशन मिलेगा और काफी अच्छा देखता वह जैसा आप देख सकते हैं और यह थोड़ी मीडियम लाइटिंग हो चुकी थी और यहां पर मैंने जो पिक्चर लिया हमें वनप्लस के साथ जान चूंगा ओर ओर डाइनमिक ग्रेंज और जो ओवर्राल ब्राइट यह फरंट कैमेर से और आपको क्वालिटी को पजा जाएगा इंटर्नल माइट से अबाद आ रही है यह है सुपर स्टेडी मोड तो आपको कुछ फील नहीं होना चाहिए बेसिकली एटी पी पे है स्टेबिस्टी का और क्वालिटी का पदल जायेगा और इंटर्नल मीक जा तो कि 60fps क्वालिटी का पपता जिल जाएगा और स्टेबिलिटी का भी आपको बड़ा बड़ा आइडिया मिल जाएगा जो कि मुझे वैसे क्वालिटी अची नहीं लग रही है कुछ खास अगें क्वालिटी कुछ खास नहीं लग रही है और इंटर्नल में एक सावाज आ रही है और स्टेबिलिटी का पको बड़ा जाएगा और फानली अब हम आते हैं नाइट ताम फोटो को यहां पर डिफरिंस सामने देखने को मिल रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो मेंग प्राइमरी कैमेरा उसमें वनप्लस डेफिनेटली बेठर है कंपेर टू समसंग के नहीं मैं करहा है कि सामसंग बेकार है बट अग स ऐचा काम किया और यहां पे आप देखते हैं based on the air और पोड़ा वoqu not अच्छा जंब नहीं है यहां पे आपे यहां उटेफिनिट लिफ टल शो आपाइबर में आपको देता सी करे आपिध्य केमरां uel करते हैं तो नोट टीक है दोनों हम वेकार है ऑफ कहीं लेगी नोट जादा बेटर है कमपेर टु वन पिलस अगेन नॉर्मेल शॉड्ट वन पिलस का अच्छा है और नोट का यो यह वाय यंगल का फी अच्छा है सेम चीज यहां देखने को मिलेगी नॉर्मेल शॉड्ट अगेन वन और फाइनली में जो है वो है सेलफी जहां देखेंगे कोई कॉंपेडिशन नहीं है और वन प्लस ने तो कुछ रेजिस्टर भी नहीं किया और जो मैं कहना जाता हूं कि नोट एनलाइट जो है वो डेफिनेटली डेफिनेटली जो है यहां पर आपको बैटर इमेजिस देगा डेलाइट टाइम पर जो आपको डाइनमिक रेंज अच्छी देगा बट नाइट टाइम में फॉर शॉर आपको वन प्लस ही लेना चाहिए कि वह आपका बैटर ऑप्शन है तो बहुत ही कंफ्यूसिंग सा रिजल्ट है मैं भी कंफ्यूस था आई नो आप भी कंफ्यूस हो और आए अपको वीडियो पसंदे तो लाइक इचा in रिडियो कर सबस्क्राइब करना मत भूली कंटेंट मिलता उच्छे मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में तब तक लिए टेक केर, बई बई